Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मटर की खस्ते खस्ता कचौड़ी की Recipe, जो बहुत ही टेस्टी बनती है और ठंड में अगर हम मटर की कचौड़ियाँ खाते हैं तो और भी मज़ा आ जाता है। क्यों ना आज हम मिलके बनाएं मटर की कचौड़ी। इस Recipe को कैसे बनाते हैं मैं आपको सब कुछ बताने वाली हूँ। इससे पहले आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए बनाते हैं हम मटर की कचौड़ी। देखिए, इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है दो कप के करीब मैदा। इसका मैं डो रेडी करने वाली हूँ। इस, इसके लिए मैंने यहाँ लिया है रिफाइन ऑयल। आप चाहे तो घी में भी इसे अच्छी तरह से मैं मिक्स कर सकते हैं। तो मैं यहाँ तीन से चार चम्मच के करीब डाल दे रही हूँ रिफाइन ऑयल। साथ ही मैं डालूँगी इसमें एक चम्मच के करीब नमक। इसके बाद मैं इसमें डालने वाली हूँ हाफ चम्मच के करीब बेकिंग सोडा। हाफ चम्मच से थोड़ा कम ही मैं डाल रही हूँ। इसके बाद हम इन तीनों को अच्छी तरह से इस मैदे में मिक्स करेंगे। ये देखिए, बहुत अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है। इसके बाद हम इसे हाथों में इस तरह से लेके देखेंगे। ये देखिए, हाथों में लेके देख रहे हैं, ये इस तरह से लड्डू की तरह बन जा रहा है, मतलब हमारा डो रेडी हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक सॉफ्ट डो रेडी कर लेते हैं। तो चलिए इसका एक सॉफ्ट डो हम बना लेते हैं। देखिए डो रेडी है। इसे हम पाँच मिनट के लिए साइड रख देते हैं। हमें इसे बहुत ही ज़्यादा चिकना नहीं करना है, इसी तरह रखना है। अब हम सबसे पहले स्टफिंग बनाएंगे। स्टफिंग बनाने के लिए मैंने गैस पे कढ़ाई रख दिया है। अब मैं इसमें दो से तीन चम्मच के करीब तेल डाल रही हूँ। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाता है, हम इसमें डालेंगे सबसे पहले अजवाइन एंड मंगरेल। मंगरेल जिसे काला तिल भी बोलते हैं। ये देखिए, मैं इन दोनों को एक चम्मच के करीब मैंने ले लिया है। अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ। इसके बाद मैं इसमें डालूंगी हींग। हींग डालना बिल्कुल भी ना भूलें। हींग डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इस कचौड़ी में। अब मैं डाल रही हूँ कद्दूकस किया हुआ थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा। ये देखिए, इन दोनों को थोड़ी देर हम हल-, हल्का भूनने देंगे। उसके बाद मैं इसमें सूखे मसाले डालूंगी, जिसमें मैं सबसे पहले डालूंगी हाफ चम्मच हल्दी पाउडर, हाफ चम्मच मैं डालूंगी मिर्च पाउडर, हाफ चम्मच मैं डालूंगी इसमें धनिया पाउडर, छोटे चम्मच से ही एक चम्मच मैं डालूंगी इसमें गरम मसाला।
ये देखिए मैंने डाल दिया है। और एक चम्मच हम डाल देते हैं इसमें आमचूर पाउडर। अब इसे डालने के बाद हम इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। आँच को बिल्कुल मीडियम लो रखेंगे हम, नहीं तो मसाले जल जाएंगे और हमें इसे ज़्यादा देर नहीं भूनना है। अब हम इसमें डालेंगे ये देखिए मटर, जिसे मैंने दरदरा पीस लिया था, पानी नहीं डाला था मैंने। मैंने इसी तरह कच्चे मटर को मिक्सर में डाल के दरदरा कर लिया था। अब मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच के करीब चने का सत्तू। ये देखिए, इसे आप ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है कचौड़ी में। तो इसे मैं एक चम्मच डाल रही हूँ। मैंने पहले इसे इसलिए नहीं डाला ताकि ये जल जाएगा, इसी टाइम पे आप इसमें इसे डालिएगा। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा नमक। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, क्योंकि याद रखिएगा डो में भी हमने नमक डाला है। अब हम अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेते हैं पहले। ये देखिए सारे मसालों के साथ मटर को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। और अब हम इसे एक से दो मिनट तक अच्छी तरह पका लेंगे। ये देखिए जो तेल है साइड साइड से छोड़ने लगा है मटर। ये देखिए बस एक दो मिनट में हमारा जो स्टफिंग है वो रेडी हो जाएगा। देखिए हमारा स्टफिंग रेडी है। अब हम इसे बंद कर देते हैं और चलिए अब हम आगे की प्रोसेस पे चलते हैं। जो हमारा डो हमने रेडी किया था वो भी सेट हो चुका है। अब हम इससे लोइया बनाएंगे गोल गोल, उसके बाद हम इसमें स्टफिंग करेंगे। ये रहा हमारा स्टफिंग। तो चलिए हम इसे गोल गोल पेड़े बना लेते हैं। देखिए मैंने इसे गोल जिस जितने बड़े साइज़ के मुझे पेड़े बनाना है मैं उस तरह से इसे तोड़ ले रही हूँ। ये देखिए बहुत ही आसान प्रोसेस है ये। मैंने तोड़ लिया है इसे। अब मैं आपको दिखाती हूँ आगे क्या करना है। अब मैं इस तरह से इसे हाथों में लूँगी और गोल गोल कर लूँगी। बहुत ज़्यादा चिकना नहीं करेंगे। ये हमेशा ध्यान रखिए कि अगर आप खस्ते कचौड़ी बना रहे हैं तो उसका जो भी डो बनाएं, आप पेड़े बनाएं, कोई भी चीज़ बहुत ज़्यादा चिकना ना करें, हल्का रफ रहने दें ताकि जो हमारा कचौड़ी बनेगा वो खस्ता बनेगा। ये देखिए अब हमें दोनों उंगलियों से दबा के मैंने इसे एक कटोरी का शेप दे दिया है। अब मैं बीच में इसमें स्टफिंग फिल करूँगी। स्टफिंग आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, आप कितना पसंद करते हैं इसमें। मैंने हाफ चम्मच डाला है। अब चारों तरफ से मैं इसके मुंह को बंद कर दे रही हूँ। बस ये पेड़ा हमारा बन के रेडी है। अब मैं इसे साइड करके रखती हूँ। इसी तरह मैं आपको एक और करके दिखा दे रही हूँ। देखिए मैं एक और ले लेती हूँ दो इस तरह से हाथों से मैं गोल गोल करके इसे मैं इस तरह से दोनों उंगलियों से दबा दबा कर कटोरी का शेप दे देती हूँ। उसके बाद मैं इसके बीच में भी स्टफिंग डालूंगी और उसे भी बंद कर लूँगी।
आप चाहें तो ऐसे भी डायरेक्ट स्टफिंग भरने के बाद आप डायरेक्ट इसे तेल में तल के निकाल सकती हैं, लेकिन मैं इसे जो बनाऊंगी वो हल्का सा बेल लूँगी। तो चलिए, ये हमारा जो स्टफिंग करने वाला प्रोसेस है वो कंप्लीट हो गया है। इसी तरह से हम सारे पेड़ों को स्टफ़ कर लेंगे। इसके बाद मैं इसे बेल लूँगी। बेलने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है, हल्का सा मैंने इसमें परथन लगा लिया आटे का और बस हल्के हाथों से हमें थोड़ा थोड़ा करके इसे घुमा देना है। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, कचौड़ी जो बनेगी हमारी बहुत ज़्यादा पतली नहीं बनेगी। ये देखिए, बस इसी साइज़ में हमें बनाना है। हम एक और बेल के मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पे। ये देखिए, देखिए कितना आसान है ना, बहुत आराम से आप इसे घर पे बना सकते हैं। ये देखिए, बस इसे और हम हम नहीं बेलेंगे, इसी तरह हम सारा बेल के निकाल लेते हैं। अब चलिए फटाफट से कचौड़ियाँ तलते हैं। गैस पे मैंने पहले ही तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। बहुत ज़्यादा हमें तेल को गर्म नहीं करना है, इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखिएगा। बिल्कुल हल्का सा तेल गर्म होना चाहिए। और बस मैं इसमें कचौड़ियाँ डाल दूँगी, क्योंकि जो हमारा तेल है इसी में गर्म होते रहेगा और कचौड़ियाँ हमारी बनती रहेगी। धीरे धीरे इसमें पकेगी तो कचौड़ी हमारी खस्ती भी बनेगी और अच्छे से फूल भी जाएगी। देखिए हल्का हल्का सा मैं दबा दूँगी ताकि तेल जो है वो ऊपर की तरह आ जाए। देखिए थोड़ी देर बाद आप देख सकते हो कितना अच्छा से गोल गोल हो रहा है, फूल रहा है वो। हमारी कचौड़ियाँ कितनी अच्छी फूल रही है। ये देखिए, अब हम इसे पलट देते हैं और दूसरे तरफ से भी इसे पकने देते हैं। आँच को मीडियम लो ही रखेंगे, तेज़ बिल्कुल नहीं करेंगे, नहीं तो अंदर से जो हमारी कचौड़ी है वो पकेगी नहीं। ये देखिए दोनों तरफ से हमारी कचौड़ियाँ कितनी अच्छी लाल और बिल्कुल क्रिस्पी बनी है। ये देखिए, इसे अब हम निकाल लेते हैं और जो बचे हुए हैं वो भी मैं इसमें दोबारा तल लेती हूँ। अब हम इसे प्लेट में निकालते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए कितनी खस्ती और कितनी अच्छी कचौड़ी बनकर रेडी हो गई है। ये देखिए बहुत ही टेस्टी बनी है। इसे आप घर पे बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ठंड के मौसम में अभी गर्मा गर्म मटर की कचौड़ियाँ बनाइए और घर में कोई मेहमान आ जाए तो उन्हें बना के खिलाइए। देखिए कितना अच्छा लग रहा है, मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही टेस्टी बना है। इसे मैं यहाँ पे चटनी के साथ या फिर आप सॉस के साथ खा के मुझे बताइएगा कि आपको ये Recipe.